तो आप सभी लोग, तो देखो है hour Air Force XY की वेकंसी को आप सभी का वेकंसी मुझे पता है लकिन यहां पर देखो तर्फिर से आप सभी के लिए Air Force Group C की वेकंसी आ गई है ठीक्यार देखो आप सभी को पता है कि इस बार मतलब की 2020 में कम से कम चार से पाँच बार Air Force Group C की वेकंसी आचुकिया है, और अभी हाल प्लाल में कोस्त कार्ड ने की Indian कोस्त कार्ड की भी GruP C की वेकंशी आई थी और Indian ने भी GruP C की वेकंशी आई थी date उसकी खतम हो चुकी है, ठीक है, तो आप इसको देख लिया India कोस्त कार्ड भूस्त वेकंशी फिराने की वह आट पोस्ट है तो मैंने इसके लिए कुछ खास इंफॉर्म किया नहीं हो कि आर आठ पोस्ट है तो इसके लिए कुछ यदा मतलब होगा नहीं excited ठीक है तो बात करते हैं Air Force Group C की जो नई vacancy आई है आज आपको बता है 21 October है और यह आज की update है ठीक है Air Force Group C की नई vacancy है तो यह आपके लिए golden opportunity हो सकती है तो मैं आपको सब कुछ बताओं कि आपको क्या मतलब की इसमें eligibility criteria क्या है और इसके post कितनी है कहां पर post है सब कुछ आपको बताओंगा तो आप video complete watch करना चले start करते हैं तो यह बिल्कुल नई post है आपको पताओंगी चार बार पोस्ट आ चुके है ग्रुपसी की और यह पांचवी बार दोजारी की उसमें आती है ठीक है तो अगर बात करें सबसे पहले post के name की तो आपके इसमें LDC की post है MTS है, Store है, OG है, Cook है, Carpenter है, MTS है और Fireman की post है तो इतनी post हैं आपकी जो की इस बार गुरुपसी में निकाली गई है recruitment और अगर बात करें important dates की यानि की form कबसे start होगा तो आप 30th October से आप form फिल कर सकते हूँ आपको पता है कि जब ये employment news में इसका अड़ोटेस्मेंट आता है तो उसके 30 दिन तक आप अपना जो form है offline फिल कर सकते हो ठीक है, offline form कैसे फिल करना है, YouTube पर बहुत सारे वीडियोस पढ़े हैं आप जागर देख सकते हो, अगर फिर भी आपको दिक्क्त तो आप comment कर सकते हो ठीक है, तो 30 दिन तक आप form फिल कर सकते हो तो इसका जो date है कि तरीके से आपका 30 October से है और आपका 29 November तक आप इसको फिल कर सकते हो और इसके लिए आपको पता है, कोई भी फिस नहीं होती है ये free होता है form ठीक है, और आपको इसके offline ही apply करना पड़ता है यहने कि आप सभी को जो आपके पुराने भाई बहना मुझे से पूशना हो अच्छे से पता है कि offline कैसे apply किया जाता है बागी आपको अगर कोई दिक्कता बता सकते हो अगर बात करें age limit की तो आपकी age limit आपको पता है इसमें 18-25 साल होती है unreserved के लिए और इसके अलावा इसमें age relaxation भी होता है क्योंकि आप सभी को पता है यह civilian post है ठीक है तो इसमें जो भी आपको मिलेगा बागी 18-25 यह unreserved के लिए है ठीक है तो अगर बात करें टोटल पोस्ट की तो इसमें आपको टोटल 83 पोस्ट है ठीक है 83 वेकंसी आपकी है और अगर बात करें किसमें कितनी पोस्ट है तो LDC की आपकी पूरी 12 पोस्ट है आप कटेगरी देख सकते हो ठीक है यह कटेगरीस की नेम है और यह टोटल बैकंसी है MTS की आपकी टोटल 18 पोस्ट है यह आपकी कटेगरीस डिवाइड है और यह स्टोर की सिर्फ एक ही पोस्ट है और OG की आपकी पूरी 20 पोस्ट है पूरी 45 पोस्ट है और यह देखो आप categories divide है आप इस देख सकते हो बाकी cook की आपकी किवल 5 post है यह आपकी categories divide है और car printer के आपकी सिर्फ एक ही post है और बात करें अगर fireman की तो fireman की आपकी सिर्फ एक ही post है तो आप देख सकते हो इसके लिए आपको कोई complete कर सकता है अगर बात करें आप आगे eligibility criteria की य DC के आपको बता है एक post है ठीक है तो इसके लिए आपको 12th pass होना चाहिए और इसके लावा आपके देखो यहापर typing speed भी मांगी गई है तो अगर आपको इसके लिए apply करना है तो आप typing speed के practice करना सुरू कर दीजिए ठीक है 35 WPM English का है और 30 WPM Hindi का speed है और अगर बात करें MTS की त MTS की तीन post है और इसके लिए आपका matriculation होना चाहिए और matriculation अगर आपके पास नहीं है तो इसके equivalent जो भी qualification यहाँ पर चल जाएगी और अगर बात करें आपका जो eligibility go 12th pass होना चाहिए और इसके लावा आपकी दुखवई से इन speed हा मांगे के है world power आपकी typing की और अगर बात क लिए तो इसके लिए एक post है और इसके लिए आपको graduation यहाँ पर चाहिए ठीक है आप किसी भी university से graduate आपको चाहिए या उसके equivalent जो भी है और अगर आगे बात करें OG की तो यहाँ पर इसकी भी एक post आपको पता है और यहाँ पर आपके लिए matriculation यहाँ पर मांगा गया है तो matriculation इसके अलावा यहाँ पर valid civil driving license भी आपके पास होना चाहिए दोनों light vehicle और heavy vehicle दोनों के लिए आपके पास driving license होना चाहिए ने कि DL ठीक है और अगर बात करें यह post आपकी है असम में तेजपूर में ठीक है तो जो लोग असम के उनके लिए golden opportunity उसे fill कर सकते हैं अगर आगे बात करें OG की तो इसकी एक ही post है ठीक यार तो इसमें भी देखो सेम ही है देखो मैं आपको बताना भूल गया इसके OG के लिए यहाँ पर आपके लिए कम से कम दो साल का driving motor vehicle आपका experience भी होना चाहिए और सेम सब इसके लिए भी है ठीक है तो आप इसकी post आपकी गुहावटी में है ठीक है तो आप जो लोग गुहावटी से इसको apply कर सकते हो अगर बात करें कुक की post के लिए तो यह जैसल मिल रजस्थान के लिए निकली है और इसके लिए आपका एक year का experience होना चाहिए ट्रेड में और अगर बात करें आगे आगे ओजी की ठीक ही यह दुखा कि post कुक की थी और अगर बात करें आगे ओजी की तो यहाँ पर देखो यह 5 vacancy निकली है चिन्नाई में क्या बोलते हैं ताबाराम में ठीक है और यह एक post निकली है जैसल मिल में और अगर बात करें आगे हो जी की एक post निकली है आपकी हकीम पेट में ठीक है यार यह कहां यह सिकंदराबाद में है तो आप इसको देख लेना बाकी qualification देखो सबकी बराबर बगल में दे रखी तो आप इसको पढ़ सकते हो qualification कुछ खास अपके difference है यह बस क्या है कि सब में जिससे जो post जिस प्रकार से उसमें उस प्रकार से experience मागा गया है तो आप इसको देख लाना कि किस में क्या मागा गया एक experience किस में क्या मागा गया ठीक है और अगर बात करें आगे तो यहाँ देखो मोटा-mोटा आप इसे कुद आख सकते हो मैंने इस पर देखो आपको अगर मताओंगा इसमें काफी time loss होगा आपका ठीक यार तो यहाँ पर देख लो यार देखो यह कानपूर में देखो vacancy भी निकली है चार vacancy OG की कानपूर में है और LDC की एक vacancy कानपूर में है और पाँच पोस्ट MTS की भी कानपूर में है ठीक यार तो जिसको यह नहीं कि जैसे आपकी अगर state में आपके district में तो आप इसाप ज़रूर फिल करना बाकी आपकी मर्जी आप फिल कर सकते हो पूरी 83 पोस्ट है और आपको पता है कि यह offline paper होता है सब कुछ इसका offline पोता है process और आप इसका जो मतलब मुख टेस्ट की बात करें तो आपको test book को मिल जाएगा देखना कि इसका paper कैसे आता है तो आप test book का link में discussion दे रखका है वहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा free में आप देख सकते हो कोई purchase करने जरूवत नहीं है ठीक है और ठीक है यही सारी details की देख लेना अगर आपको apply करना है तो आपके डिस्टिक में आपके state में वेकिंसी है या नहीं है देखो अलाहाबाद मनौरी में ठीक है मनौरी मेरे घर से पास में है टुटल दो पोस्ट LDC की है साथ पोस्ट OG की है एक पोस्ट MTS की है ठीक है तो आप देख लो अगर आपकी घर के पास मतलब की आपके इस डिस्टिक में आपकी state में है तो आप apply कर सकते हो बकी 83 पोस्ट है और इसकी जो date है वो date आपकी करीब 30 October से लेकर 29 November तक है तो आप इस आपको पता है ना यह तो यह तो आपको आपको अहां पर मालू हो कि आपको पता है I think seven minute time मिलता है मुझे लगता है ठीक है जो भी आपको और को और कोई दिक्क्त आते है और कमेंट कर सकते हो बकी ठीक है जय हिंजय भारत वंदे मातरम